शरत प्रवार की पत्नी बेटी ने विपक्षी केंडिडेट से लिया 85 लाख का लोग बारामती से कनेक्शन महरास्ट में बारामती की जंग पवार परिवार के लिए एहम हो गई है एक और जहां महाविकास अघाडी यानी M.V.A. सद्धिक गजनेता शरत पवार की बेटी सुपरिया सुले मैदान में है वहीं महायूती ने उपमुख्यमंत्री अजित पवार की पत्नी सुनेत्र पवार को यहां उमीदवार बनाया है अब खुलासा हुआ है कि सुनेत्रा ने सीनियर पवार की पत्नी और बेटी को 80 लाख रुपे से ज़्यादा कलों दिया है महारास्ट की 12 मती लोकसवा सीट से लगातार 3 बार के सांसद सुपरिया सुले पर उनकी भापी और विरोधी खेमे से उनके खिराफ लड़ रही सुनेत्रा पवार का 35 लाख रुपे बकाया है यह जानकारी सुले ने गरिवार को नामानकन पत्र के साथ संलद हलफ नामे में दी रास्टवादी कॉंग्रिस पार्टी शरत चंद्र पवार के अध्यक्ष शरत पवार की बेटी का मुकाबला चचेरे भाई अजीत पवार के नेत्रत वाली रास्टवादी कॉंग्रिस पार्टी की उमीदवार सुनेत्रा से है सुनेत्रा अजीत पवार की पत्नी है सुले की तरफ से दाखिल हलफ नामे के अनिसार उन पर अजीत और सुनेत्रा पवार के बेटे पार्थ पवार का भी 20 लाग रुपे बकाया है सुले और सुनेत्रा पवार दोनों ने दिन की शुरुआत में यहां काउंसल हौल में निर्वाचन अधिकारी के समख शुबारा मती लोकसवा के लिए अपना अपना नामान कन पत्र दाखिल किया सुले के मताबद उनकी और उनके पत्ती सदानन्द सुले की कुल चल संपत्ती 114 कροड़ रुपे से अधिक की है सुनेत्रा पवार ने अपने हलव नामे में चल संपत्ती की कीमत 12.5698,913 रुपे जबकी चल संपत्ती की कीमत 58.44,46,ному रुपे बताई है समाचवार रेजिंसी एन आई के मतावच सुनेत्रा पवार ने सुप्रिया सुले के अलावा सीमेर पवार के पत्नी प्रतिवा पवार को भी 50 लाक रुपे दिये हैं दोनों ही उमीदवारों ने गुरुवार को नामनकन दाखिल किया एक उचहा सुनेत्रा की रेली में मुख्यमंत्री एकनाच्शन द्योप मुख्यमंत्री देविंत्र फडनवीज और अजित पवार शामिल है वहीं सुले की रेली में शरत पवार और कॉंग्रेस के वरिस्ट नेता प्रतिवी राज चोहान और बारा साइब ठोराट मौजूद थे बारामती में साथ मई को मतिरान होगा जबकि शिक्रवार को होने जा रहे पहले चरण में महरास्ट के पांच सीटों पर वोटिंग होने जा रही है